Hello friends, I hope you are doing good. So आज का जो वीडियो है वो है Hibernation के ऊपर। सो Hibernation जो है ये एक बहुत कॉमन टॉपिक है जो लोग टर्टल्स रखते हैं उनके लिए। और Hibernation का मेन मतलब होता है कि जब आपका टर्टल एक लंबे समय के लिए सोता है, वो आप मान लीजिए तीन से चार महीना तक वो बहुत लेज़ी हो जाता है, वो हर वक्त सोते रहता है और वो एक्टिविटी उतना नहीं करता है, नहीं खाता है। और ये जो आप वीडियो देख रहे हैं कुछ इसी प्रकार से वो सोता है। वो अपना वो जो नेक है उसको अंदर डाल के बॉडी का कोई मूवमेंट नहीं करके वो बहुत लेज़ी हो जाता है और मतलब कुछ नहीं खाता है, उसको एक कोना पकड़ के बस सोने का मन करता है, वो मतलब लेज़ी रहता है।
बस।
डिस्कस करेंगे कि Hibernation में जाने से टर्टल के क्या करना चाहिए हमें और क्या नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहली बात जो नहीं करना चाहिए वो है कि आप उनको सडनली मूव नहीं कर सकते, क्योंकि वो अगर आप सडनली उनको मूव करोगे तो वो तो एक अलग उसमें रहेंगे। तो आप अगर उसको अचानक से आप उसको हिलाओगे, उठा दोगे तो क्या होता है कि उस टाइम पे टर्टल को शॉक लग जाता है और ऐसे करने से मतलब बहुत टाइम ऐसा होता है कि टर्टल का डेथ भी हो जाता है शॉक के वजह से। तो आप उसको उनको ऐसे मतलब सडनली आप उसको नहीं वो कर सकते, हिला सकते या फिर उठा सकते। तो क्या करना चाहिए कि उस टाइम पे हमें उनको अच्छा धूप देना चाहिए। अब अगर आपका घर पे सनलाइट आता है तो आप उनको अच्छा धूप दीजिए और आप उनको जितना टाइम धूप में रखोगे वो उतना जल्दी रिकवर होगा। अगर आपके पास आपके घर में धूप का फैसिलिटीज़ नहीं है, आप आपके घर में अगर धूप नहीं आता होगा, फ्लैट में रहते हो कहीं पे भी, तो आप एक यूवीबी लाइट्स भी लगा सकते हो जो आप उनको दोगे तो वो विटामिन डी थ्री का ही काम करता है, जो कि टर्टल्स के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है कि विटामिन डी उनको बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है। तो आप उनके लिए एक यूवीबी लाइट का अरेंज करके आप उनको एक हीट में उनको रखिए ताकि वो उसका उनका बॉडी जो है वो हीट हो, मतलब गर्म रहे और जल्दी ठीक हो जाए। तो आपको फर्स्ट क्या करना है, आप उनको अच्छे से धूप में देना है और उनका जो रूम टेम्परेचर होना चाहिए वो आपको थर्टी डिग्री तो एटलीस्ट मेंटेन करनी चाहिए। तो उसमें क्या होता है, धीरे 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 आपका टर्टल मतलब मूव करने लगता है, थोड़ा एक्टिविटी करने लगता है। तो उसमें आपको एटलीस्ट आपको टेन टू ट्वेल्व डेज़ आप उनको ऐसे ही आप धूप में दीजिए, यूवी लाइट्स में दीजिए, तो क्या होगा कि उनका बॉडी में तब एक एक्टिविटी आएगा। धूप में रखोगे तो आपका क्या होगा कि उनका मेटाबॉलिज्म बढ़ेगा, जितना हीट उनको अच्छा प्रॉपर हीट मिलेगा उनका मेटाबॉलिज्म बढ़ेगा और तब वो धीरे धीरे खाने लगेंगे। और ऐसा नहीं है कि आप आज धूप में दे रहे हो तो कल से ही आप उन, मतलब रिज़ल्ट आपको मिल जाए। उनको टेन टू ट्वेल्व डेज़ आपको पकड़ के ही चलना है कि हाँ मुझे अपने टर्टल को इतना टाइम देना ही है, इतना दिन देना ही है। तो क्या करेगा, एक दो दिन में वो धीरे धीरे अपना हलचल करेगा।
थोड़ा चलने लगेगा, एक्टिविटी दिखाएगा अपना, फिर धीरे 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 वो खाने लगेगा।
प्रोसेस है जैसे जिससे हम अपने हाइबरनेट हुए टर्टल को फिर हम लोग उनको एक्टिव कर सकते हैं। और हमें एक चीज़ बहुत ध्यान देना चाहिए कि जब हमारा टर्टल Hibernation में जा रहा है, ये ध्यान देना चाहिए कि हमारा टर्टल वीक है या फिर स्ट्रांग है। क्योंकि देखिए, अगर उनका वेट आ, मतलब आ, कम हुआ, बहुत छोटा टर्टल है, तो उसमें क्या होता है कि वो लोग, उनका चांसेस ज़्यादा डेथ के लिए ज़्यादा होता है। क्योंकि आप सोचिए कि अगर वो four to three to four months अगर नहीं खाता है तो उनका मेटाबॉलिज्म और तो लो हो जाएगा, तो उनका बॉडी फैट नहीं है कि जो वो उसमें से अपना प्रोटीन अपना वो निकाल मतलब इनटेक कर सके। क्यों एक अगर एक हेल्दी टर्टल हाइबरनेट में जाता है तो उनको प्रॉब्लम नहीं होता है।
क्योंकि जब टर्टल हाइबरनेट में जाता है, ये एक प्रोसेस होता है कि जब एक टर्टल हाइबरनेट में जाता है तो उनका एज बढ़ जाता है, मतलब उनका अगर एज का जितना वो है तो वो एज बढ़ाने के लिए वो हाइबरनेट में जाता है। सो ये एक अच्छा प्रोसीजर है, हाइबरनेट में जाना एक अच्छा चीज़ है, लेकिन अगर आपको ये बात ध्यान में देना चाहिए कि आपका टर्टल हेल्दी हो। अगर आपका टर्टल हेल्दी है तो हाइबरनेट में जाना कोई ख़राब बात नहीं है, लेकिन अगर आपका टर्टल हेल्दी नहीं है, बहुत छोटा है, वेट कम है, तो तब आपको ये बात ध्यान देना चाहिए कि आपको आपके टर्टल को हाइबरनेट में जाने नहीं देना है। और आपको क्या करना है वो तो मैं वीडियो के पहले बता चुकी हूँ कि आपको उनको अच्छा धूप देना है, अच्छा सनलाइट देना है और उनको अच्छा प्रोटीन, कैल्शियम और जितना अच्छा आपको वेजीज हो, आपको उनको सब कुछ देना है। तो आप ये बात ध्यान दीजिएगा कि टर्टल का जो इस टाइम पे फ़ूड होता है वो फ़ूड आप ऐसा नहीं है कि आप जो मार्केट में जो हम लोग को पैलेट्स मिलता है आप वही दे रहे हो, उनको हर एक चीज़ देना पड़ता है। आप उनको वो भी दे रहे हो, आप उनको फ़िश भी खिलाओ, आप उनको चिकन भी दो, आप उनको वेजीज़ भी दो। और ये है कि आप हाँ छोटे में जो टर्टल्स होते हैं उनको वेजीज़ नहीं पसंद होते, लेकिन बढ़ते बढ़ते जब बड़े होते जाते हैं तो बड़े होने के बाद टर्टल्स को वेजीज़ ज़्यादा पसंद होते हैं। ये छोटे में उनको फ़िश या फिर आप चिकन अगर दे रहे हो तो हाँ वो खाएंगे, लेकिन वेजीज़ नहीं खाते। लेकिन बड़े होते होते उनको वेजीज़ का एक अच्छा टेस्ट उनको मिलता है। सो, आज का वीडियो यही था कि आप Hibernation में गए हुए आपके टर्टल को कैसे आप हेल्प कर सकते हो। तो ये कुछ बातें थे जो हमें ध्यान में देना चाहिए, क्योंकि अगर आपके घर में टर्टल है और आपका टर्टल हाइबरनेट में जा रहा है और आपको पता है कि हाँ उसका हेल्थ इतना ठीक नहीं है, तो आपको यही कुछ बातों का केयर करना है। क्योंकि आप एज ए पेट अगर आप किसी को रख रहे हो अपने घर पे, कोई भी हो, कोई भी एनिमल हो, तो आप आपका एक होता है कि हाँ हमारे खुद का बच्चे जैसा हो जाता है, तो आपको उनको एक तकलीफ़ में देख के आपको भी तकलीफ़ होगा। तो ये मैं समझ सकती हूँ क्योंकि मेरे भी है। सो, इसी वजह से मैंने आपके साथ ये वीडियो शेयर किया है सो that हाँ मैंने स्टडी किया है मैंने टर्टल आज डेढ़ साल से मैं टर्टल रख रही हूँ तो मुझे पता है। तो इसी वजह से जो छोटा सा नॉलेज था आप लोगों के साथ मैंने शेयर किया है। So thank you so much अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो थोड़ी अच्छी लगी होगी तो काइंडली सब्सक्राइब और कमेंट करके बताइएगा कि अगर मेरे नॉलेज में कोई मतलब लीकेजेस है तो आप मुझे काइंडली करेक्ट कीजिएगा। I am very thankful for you all और बस हाँ यही था आज का वीडियो कि हाइबरनेट में गए हुए टर्टल को आप कैसे हेल्प कर सकते हो और आप उनको हीट तो आप देना ही है, आपको सनलाइट डी थ्री उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। So thank you for watching my videos.